Hello everyone, welcome to Quant Study. हम कर रहे हैं अपना GENERAL AWARENESS का पार्ट कवर जे JKSSB की क्लास फोर की रिक्रूटमेंट के लिए। हमारे देखिए जो रेड आपके इंडिकेटेड हैं ये सारे टॉपिक्स आपके हो चुके हैं। INDIAN HISTORY आपका चल रहा है, कैपिटल स्टेट आपका ख़त्म होने वाला है, बाकी भी आपके शुरू हो चुके हैं। जैसे कि जनरल करंट अफेयर्स जो है वो आपको SAMBHAV सर करवा रहे हैं, जनरल साइंस जो है वो भी आपका शुरू हो चुका है, बी इट फिजिक्स, केमिस्ट्री, ये सब आपका शुरू हो चुका है। ओके, सो आप कहाँ जाकर देख सकते हैं इसे, प्लेलिस्ट में जाइए। प्लेलिस्ट में आपको डिफरेंट प्लेलिस्ट मिलेंगी GENERAL AWARENESS की, मैथ्स की, रीजनिंग की। आप जाइए, उसे आपने जो टॉपिक पढ़ना है आप उससे पढ़ सकते हैं और अपनी एग्जाम्स के लिए अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। ओके, ये हमारी जो वीडियो है ये हर शाम चार बजे आपके लिए अवेलेबल हो जाती है ताकि आपका सिलेबस हम डेली बेसिस पे कवर करवाएं। And by the end of our course आपको हम सैम्पल पेपर्स भी हम साथ साथ में ही दे रहे हैं ताकि उस time पर हम सिर्फ आपकी रिवीजन करवाएं। ओके, सो, uh, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर कर लीजिए, अगर न्यू है तो तब भी मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो भी हमारे चैनल के, अ, सोशल मीडिया लिंक्स हैं उन्हें भी जाकर फॉलो कर लीजिए जो कि मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। Facebook, इंस्टा पे आपको हमारे चैनल के सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे और TELEGRAM पर आपको डेली क्विजेज मिलते हैं जिससे आपकी प्रिपरेशन का आपको पता चलता रहता है एंड आपको हर रोज़ कुछ नया सीखने को भी मिलता है। ओके, तो चलिए हम MEDIEVAL HISTORY कर रहे थे, आज हमारा लास्ट लेक्चर है MEDIEVAL HISTORY का। नेक्स्ट time, अ, जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें I will come up with some MCQs related to MEDIEVAL HISTORY और उसके बाद हम शुरू कर देंगे अपना मॉडर्न हिस्ट्री। ओके, जो कि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। ये भी इंपॉर्टेंट है, जैसे कि आप सब लोग पूछते हैं कि मैम क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं है। मैं तो यही कहूँगी कि जो मैं बहुत ही प्रिसाइज इन्फॉर्मेशन लेकर आती हूँ, जो मैं आपको करवा रही हूँ, वो ऑब्वियसली आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। एंड मेक श्योर कि सिर्फ जो मैंने नोट्स दिए हैं वो नहीं, उसके अलावा जो एंड में मैंने आपके लिए क्वेश्चंस रखे होते हैं वो भी इक्वली इंपॉर्टेंट होते हैं। ओके, सो सिर्फ नोट्स पर मत जाइएगा, notes plus questions, this will actually make you prepared for your exam. तो अभी तक हमने, अ, दिल्ली सल्तनत कर ली है, मुगल डायनेस्टी का मैंने आपको, अ, जहांगीर तक मैंने आपको बता दिया था लास्ट वीडियो में। अब उसी के आगे हम चलते हुए मुगल डायनेस्टी के जो मेजर रूलर्स हमारे बच गए हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो जहांगीर का बेटा आया था हमारा शाहजहां, ठीक है। तो शाहजहां का जो रियल नेम था इट वॉज खुर्रम, ठीक है। तो खुर्रम जब इन्होंने अपनी, अ, राजगद्दी संभाली तो फिर उनका नाम हो गया शाहजहां।
इनके time पे आपको याद होगा इनके जो फादर थे जहांगीर, उनके time पे मैंने बोला था कि पेंटिंग्स जो थी अपने फुल ग्लोरी में थी और शाहजहां के time पर आर्किटेक्चर अपने फुल ग्लोरी में था। शाहजहां ने बहुत ही फेमस फेमस बिल्डिंग्स हमारी जो हैं वो बनवाई हुई हैं, जैसे ताजमहल का तो आपको पता ही होगा, ताजमहल, then, uh, रेड फोर्ट, जामा मस्जिद, मोती मस्जिद जो कि आगरा में है, ये सब किसने बनवाई हुई हैं? शाहजहां ने। He, he was the ruler who was famous for his peacock throne. इन्हीं के time पे पीकॉक थ्रोन जो था वो बनाया गया था एंड अभी भी बोला जाता है कि वो बहुत ही सुंदर थ्रोन था, ठीक है। इनका टूम्ब, टूम्ब मतलब कि जो, अ, जब इनकी डेथ होगी तो इनका जो मकबरा बनवाया गया वो कहाँ बनवाया गया, तो इट वॉज इन आगरा। कहाँ पर? जहाँ पर ताजमहल है वहीं पर उन्होंने, अ, मुमताज़ महल जो इनकी वाइफ थी उनका टूम्ब बनवाया था और बाद में इनके मरने के बाद इनका भी टूम्ब वहीं पर बनवा दिया गया। अब हुआ क्या कि, अ, 1658 में, 1658 में हुआ क्या कि इनके जो बेटे थे दारा शिकोह, उनको इन्होंने राजगद्दी दे दी, पर इनके जो सेकंड बेटे थे औरंगजेब, उनको ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई, ठीक है, उनको ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई कि आपने, क्योंकि ही वॉज वेरी एम्बिशियस, उन्हें, अ, बहुत, अ, उम, अ, क्या बोलते हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा, अ, रूल करने का उनका इरादा था। तो जब उनके बड़े भाई को गद्दी दे दी गई तो उन्होंने क्या किया, अपने ही फादर को अरेस्ट कर लिया और, अ, खुद गद्दी पर बैठ गए। And then he fought a battle with Dara Shikoh, जहाँ पर उन्हें हरा के वो बन गए वा-, अ, रूलर दिल्ली के, ठीक है। तो आपको दारा शिकोह का नाम भी पता होना चाहिए। अभी मैं आपको औरंगजेब ही पढ़ाने वाली हूँ, वहाँ पर भी मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए औरंगजेब देखते हैं आप। मैंने अभी आपको ये बताया कि औरंगजेब कैसे आया गद्दी पर, क्योंकि he was not the eldest son. अभी तक क्या हो रहा था, मोस्टली एल्डेस्ट सन जो था वो आ जाते थे गद्दी पे, बट औरंगजेब जो था वो अपने बे-, भाई को हरा कर गद्दी पर बैठ गया। अब औरंगजेब जो है इन्होंने टाइटल, अ, खुद टाइटल लिया था आलमगीर का, और इन्हें लोगों ने जिंदा पीर और शाही दरवेज का भी टाइटल दिया था। क्यों? क्योंकि ही वॉज, अ, अ, इस्लाम को बहुत ज़्यादा मानते थे, इस्लाम, अ, का बहुत ज़्यादा इन्होंने प्रचार किया था, इसलिए इन्हें जिंदा पीर भी बोला जाता था और इन्हें शाही, क्योंकि ये, अ, ऑफ कोर्स रूलर थे इसलिए उन्हें शाही दरवेज भी बोला जाता था। इन-, इन्होंने ही क्या किया था, दारा शिकोह के साथ बैटल ऑफ देवराई लड़ी थी 1659 में, और उसके बाद ये रूलर बन गए थे। इन्होंने 1658 में ही अपने आप को रूलर डिक्लेयर कर दिया था। वैसे तो जब इन्होंने शाहजहां को अरेस्ट किया था तो ही हिमसेल्फ बिकेम दी रूलर, इन्होंने अपना राज्य अभिषेक करवा लिया था।
बट दारा शिकोह को क्योंकि बिठाया हुआ था शाहजहां ने, तो दारा शिकोह से लड़ाई करके वापस से इन्होंने अपना राज्याभिषेक करवाया। तो कभी अगर आपको आए कि किस रूलर ने दो बारी कोरोनेशन सेरेमनी करी है या फिर दो बारी राज्याभिषेक करवाया, तो ही वॉज औरंगजेब। और ये तो आपको पता ही है कि इन्होंने भी 49 इयर्स तक रूल किया, जैसे कि अकबर के time पर मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो दारा शिकोह का ये हो गया। और इस इनकी जो सेकंड time की जो राज्याभिषेक हुआ था वो कहाँ पर इन्होंने करवाया अपना? रेड फोर्ट में, ठीक है। इन्हीं के time पर इन्होंने जजिया टैक्स को हट वापस से रीइम्पोज कर दिया, जिसे हटा दिया गया था। पिलग्रिम टैक्स को भी रीइम्पोज कर दिया। इन्होंने म्यूजिशियंस को बैन कर दिया। झरोखा दर्शन, झरोखा दर्शन क्या हुआ कि पहले क्या होता था कि महलों में लेडीज़ के लिए भी कुछ पर्दे वाली जगह ऊपर रखी जाती थी, जहाँ से लेडीज़ जो थी वो भी अपना पार्ट प्ले करती थी महल में। बट इन्होंने वो बंद करवा दिया। इन्होंने बोला कि ये इस्लाम के ख़िलाफ़ है और लेडीज़ जो हैं उन्हें ये हक नहीं है, ठीक है। तो इन्होंने झरोखा दर्शन करा दिया बंद, और वाइन को भी इन्होंने बैन करवा दिया था। इन्होंने जो अपने नए कॉइन्स निकाले थे, क्योंकि मैं इसे क्लीन कर देती हूँ, हाँ, इन्होंने अपने नए कॉइन्स निकाले थे जहाँ पर इनका खुद का फेस था। और इन्होंने ऐसा क्यों किया, क्योंकि पहले कॉइन्स जो थे उसके ऊपर इस्लामिक कुछ जो प्रोज थे वो लिखे गए थे, या इस्लामी मतलब जो आपके इस्लामिक कुछ आपकी जो धार्मिक बातें बातें होती हैं वो लिखी गई थी। तो इन्होंने बोला कि जो सिक्के हैं वो पाँव में आते हैं और ये बिल्कुल अच्छा नहीं है कि वो पाँव में आए वो जो आपके फ्रेजेस हैं, तो इसलिए इन्होंने वो कॉइन सारे चेंज करके अपने फेस के इन्होंने सिक्के निकाले नए। बैटल ऑफ देवराई के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। उसके बाद दारा शिकोह ही थे जिन्होंने अब भगवत गीता और हमारी जो बाकी उपनिषद्स थी उन्हें पर्शियन में ट्रांसलेट किया था। तो अगर कभी क्वेश्चन में आए कि किसने ट्रांसलेट किया था पर्शियन में, तो ही वॉज दारा शिकोह, ठीक है। इन्होंने दो ही बिल्डिंग्स मेनली बनवाई हैं औरंगज़ेब ने। एक है बीबी का मकबरा, इनकी जो वाइफ थी वो आ, उनके लिए बनवाया था बीबी का मकबरा औरंगाबाद में। और इन्होंने एक और बिल्डिंग बनवाई, उसे बोला गया था मोती में आ, मोती मस्जिद, ठीक है। इन्होंने जो मोती मस्जिद बनवाई वो कहाँ बनवाई? रेड फोर्ट के अंदर। रेड फोर्ट के अंदर भी एक मोती मस्जिद है। तो अगर रेड फोर्ट वाली मोती मस्जिद के बारे में अगर आपको क्वेश्चन आएगा तो आप मार्क करेंगे औरंगजेब, और अगर इन जनरल क्वेश्चन आएगा मोती मस्जिद पे तो आप क्या मार्क करेंगे? शाहजहां, ठीक है। अब बीबी का मकबरा को हम ब्लैक ताजमहल या फिर ताजमहल की जो कॉपी होती है वो भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो है ये ग्रे स्टोन से एग्जैक्टली सेम ताजमहल की तरह बनाया गया हुआ है औरंगाबाद में। और औरंगज़ेब जो थे वो उज्जैन में उनकी वो पैदा हुए और इनका टूम जो है वो भी औरंगाबाद में ही है, जहाँ इनकी वाइफ का टूम है। ठीक है, तो इसी के साथ आपका मुग़ल एम्पायर ख़त्म होता है। इसके बाद भी कुछ मुग़ल्स थे, बट औरंग औरंगज़ेब के बाद जो मुग़ल एम्पायर था वो भी डिक्लाइन होना शुरू हो गया था। Just for the sake of throne बाकी मुग़ल्स को बिठाया गया, बट इन आगे वाले मुग़ल्स में से कोई भी जो है वो इतना पावरफुल अगर मैं आपको बोलूँ तो नहीं थे। ठीक है, तो चलिए आज के क्वेश्चंस देख लेते हैं। The paintings reached its highest level during whose reign? तो मैंने आपको बताया जहांगीर के time पर पेंटिंग्स बहुत ज़्यादा अपने फुल ग्लोरी में थी। Which Mughal emperor move the Mughal capital from Agra to Delhi? तो ये थे शाहजहां। देखिए जो अकबर थे उन्होंने दिल्ली से आगरा में शिफ्ट करवा दी थी आफ्टर जब उन्होंने फतेहपुर सिकरी बनाया तो उस time पे उन्होंने चेंज कर दी थी कैपिटल। उसके बाद शाहजहां ने वापस आगरा टू दिल्ली शिफ्ट कर दी। मोती मस्जिद जो है वो किस सिटी में है? देखिए मैंने आपको बोला था अगर नॉर्मल क्वेश्चन आएगा जिसमें रेड फोर्ट के बारे में नहीं बात होगी तो आप क्या मार्क करेंगे? आगरा को। ब्लैक ताजमहल कहाँ पर है? तो औरंगाबाद में है। इसे बीबी का मकबरा भी बोला जाता है। Who was the chief architect of Taj Mahal? तो कौन थे? उस्ताद अहमद लाहौरी। ठीक है, और वहाँ के जो चीफ लेबरर थे वो कौन थे? ईसा खान। ठीक है, वेयर is बीबी का मकबरा लोकेटेड? तो ये औरंगाबाद में है और इसे किसने बनवाया था? औरंगजेब ने। The Mughal emperor at the time of Ahmad Shah Abdali invasion in India was, तो अहमद शाह अब्दाली जब इंडिया में आए तब कौन से मुगल एम्परर जो थे वो थ्रोन पर थे? तो वो थे Shah Alam one. Abdul Hamid Lahori is the author of which book? तो पादशाह नामा जो है ये एक बुक है शाहजहां के ऊपर। ठीक है, शाहजहां के ऊपर एक बुक लिखी गई थी जो अब्दुल हमीद लाहौरी ने लिखी थी और उसका नाम क्या रखा उन्होंने? Badshah Nama. Who was the last Mughal emperor? तो ये आपको ज़रूर याद रखना है कि लास्ट मुगल एम्परर कौन थे हमारे, तो वो थे बहादुर शाह सेकंड। ठीक है, बहादुर शाह सेकंड जो है आपको आ, मैं जब आपको रिवॉल्ट ऑफ 1857 पढ़ाऊंगी तो इनका बहुत रोल है, क्योंकि he was marked as the head of that revolt just because कि ये दिल्ली के हेड थे उस time पर। ठीक है, who was the last Mughal emperor to sit on peacock throne? ये अलग क्वेश्चन है पिछले क्वेश्चन से। पीकॉक थ्रोन पर लास्ट मुगल एम्परर कौन बैठे थे? तो वो थे मोहम्मद शाह।
ठीक है, और पीकॉक थ्रोन किसने बनवाया था? शाहजहां ने। Moti Masjid in Red Fort was constructed by, ओ यहाँ पे बाय लिखा हुआ है और मैंने, हाँ औरंगज़ेब, ठीक है ठीक है, औरंगज़ेब ने ही मोती मस्जिद और रेड फोर्ट की थी वो बनवाई थी। और सिंपल जो मोती मस्जिद है आगरा की वो किसने बनवाई? शाहजहां ने। ठीक है, आज भी three questions for you. I am actually advising you, ordering you, आप जो मर्जी बोल लीजिए अपने टीचर के रिस्पेक्ट uh, में, बट आप ये तीन क्वेश्चंस करके जाएंगे। अगर ये वीडियो आप पढ़ने आए हैं तो आप ये तीन क्वेश्चंस करके जाएंगे, because that's only shows your dedication towards studies. और मैं ऐसे ही आप लोगों से इंटरेक्ट कर पाती हूँ। अगर आपको कोई सजेशंस हैं वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर आपको uh, कोई डाउट आ रहा है इस लेक्चर में वो भी आप मुझे बता सकते हैं। एंड मेक श्योर ये तीन क्वेश्चंस के आंसर्स आप ज़रूर करके जाएं। अ, अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिए और thank you for your love and support. और अब हम अब नेक्स्ट क्लास में आएंगे, will come with modern history and will see कि मॉडर्न हिस्ट्री में क्या-क्या हुआ, what were the major changes that happened in India during modern history. जब ब्रिटिशर्स आ जाते हैं, जब मुग़ल एम्पायर ख़त्म हो जाता है, जब एक नई तरह की एडमिनिस्ट्रेशन चलने लगती है इंडिया में, तो with that I will come with another video. Thank you so much, bye bye.